पिछले वीडियो में हमने आत्मिक तत्व या आत्मा तत्व के बारे में आपसे विचार विमर्श किया था और इस बारे में भी ज्ञान देने का प्रयास किया था कि भी आत्मा तत्व हमारे शरीर में कहाँ निवास करता है। बहुत से साधकों ने हमें ये प्रश्न पूछा कि आत्मा राम के बारे में भी कुछ जानकारी दी जाए। तो आज हम आत्माराम के बारे में कुछ वैज्ञानिक आधार और साथ ही कुछ दार्शनिक दार्शनिक मतों के बारे में भी विचार विमर्श करने का प्रयास करेंगे। तो अगर हम आजकल के मौजूदा जो मेडिकल साइंस है उसके हिसाब से देखें तो आत्माराम एक प्रकार की हड्डी है जो कि C2 bone जिसे कहा जाता है। यह cervical bone C2 हमारे जो heart, जो हृदय क्षेत्र है उसके पास ही पाई जाती है। ये इस प्रकार से प्रतीत होती है जैसे कि लगभग कोई एक आदमी या कोई साधक कोई साधना कर रहा है। हालांकि मौजूदा साइंस हमारे जो शास्त्रोक्त विधियां हैं उसके बारे में कोई अधिक जानकारी नहीं दे पाती है, किंतु दार्शनिक मत से देखा जाए तो हमारे जो आध्यात्मिक, यौगिक और हमारे जो हिंदू रीति रिवाजों के हिसाब से इस आत्माराम का बहुत ही बड़ा महत्व है। हम आने वाले वीडियो में, जिसका विषय रहेगा चित्त आकाश, इसके बारे में बहुत सी जानकारी देने का प्रयास भी करेंगे, किंतु हम इस वीडियो में इतना कह सकते हैं कि जिस प्रकार से हमारी ईड़ा, पिंगला और सुषुम्ना नाड़ी हमारे हृदय स्थान से होते हुए ऊपर की तरफ जाती है, वहीं से होते हुए हमारी जो प्राण ऊर्जा विभिन्न क्षेत्रों में प्रवाहित होती है। जैसा कि हमने पिछले वीडियो में बताया था कि एक तरह का जो हमारी पंखुड़ियां हैं, जहां पर हमारी प्राण शक्ति है, जहां से वो शुरू होती है, वह हृदय के साथ ही उसके क्षेत्र में पाई जाती है।
तो इस प्रकार से जो आत्माराम है उसका जो हमारे आध्यात्मिक ऊर्जा में भी एक महत्वपूर्ण स्थान बन जाता है। जैसे जैसे हम साधनाएं करते हैं, जैसे जैसे हम अपने कुंडलिनी और चक्रों के उदय में प्रयास करते हैं, उसी प्रकार से हमारे शरीर के सभी अंग, चाहे वो स्थूल अंग हो या फिर सूक्ष्म अंग हो, उनकी अनुभूतियां बढ़ जाती हैं, उनकी आध्यात्मिक ऊर्जाएं धीरे धीरे विकसित होने लग जाती हैं। तो इस प्रकार से देखा जाए तो आत्माराम हमारे शरीर के लिए जो समाधि अवस्था है, जो हमारी जो कॉन्शियस स्टेट है, उसके लिए भी एक महत्वपूर्ण अंग है। तो इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि इसमें जो हमारा जो आध्यात्मिक जो रूप है आत्माराम में, वह बहुत ही सुदृढ़ है। और साथ ही देखा गया है कि जब हमारा दाह संस्कार हो जाता है किसी पार्थिव शरीर का, तो अगले ही दिन हम आत्माराम को खोजते हैं, उसके साथ एक हमारे जो रीति रिवाज है उसके हिसाब से आगे अनुष्ठान करते हैं और उस अनुष्ठान के तहत हम जो हमारे जो स्थूल शरीर है और जो हमारे सूक्ष्म शरीर है उसको अपने योग मार्ग और आध्यात्मिक मार्ग पे आगे प्रशस्त होने के लिए हम प्रार्थना करते हैं और उनके लिए प्रयास करते हैं। तो हमारी हिंदू संस्कृति इस बारे में बहुत ही अनूठी और सुदृढ़ है कि हम न केवल अपने स्थूल शरीर को बल्कि जो आत्मिक शरीर है उसको भी उतना ही महत्व देते हैं और अपने जो शारीरिक अपने सांसारिक जीवन है उसको छोड़ने के बाद भी आगे के जीवन के लिए हम दिवंगत आत्मा के उन्नति के लिए हम प्रयास करते हैं। तो मेरी इस निम्न जानकारी के तहत मैं जितना प्रयास कर पाया कि आपको सही सटीक जानकारी दे पाऊँ, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो आशा करता हूँ आने के आगे वाले वीडियो में भी आपको अधिक जानकारी देने का मैं प्रयास करता रहूँगा। कृपया हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ताकि आपको हमारे वीडियोस के बारे में जानकारी मिलती रहे। प्रणाम।